It's not a game, it's a rage thing.
Hi guys, चलिए बनाते हैं दो sugar-free probiotic smoothies जिनसे आपका gut health अच्छा रहेगा, बीमारियों से दूर रहेंगे, डाइजेशन ठीक होगा और साथ ही वजन भी कम होगा। ये दो मिनट में बनती हैं और टेस्टी भी हैं। तो चलिए इंतज़ार किस बात का है, ब्लेंडर सेटअप करें और एक कप दही डालें। सिर्फ प्लेन दही, फ्लेवर्ड दही नहीं लेनी है। दही एक अच्छा सोर्स है प्रोबायोटिक्स का। इसमें एक्टिव बैक्टीरियल कल्चर्स होते हैं, यानी कि ये प्रोबायोटिक्स से फर्मेंट होती हैं, मेनली लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया और बिफिडोबैक्टीरियम। नेक्स्ट तीन सीडलेस डेट्स डालें। इन्हें स्मूदी को मीठा करने के लिए यूज़ कर रही हूँ। डेट्स में फ्रुक्टेंस हैं जिनमें प्रीबायोटिक फर्मेंटेबल फाइबर्स होते हैं। इसका मतलब है खजूर में प्रोबायोटिक्स तो नहीं है, लेकिन इनमें प्रीबायोटिक्स हैं जो प्रोबायोटिक्स का खाना है। प्रो और प्रीबायोटिक्स पे मैंने डिटेल वीडियो बनाया है और इसे आपको देखना चाहिए इन्हें अच्छे से समझने के लिए। वीडियो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। नेक्स्ट एक स्कूप अकेशिया गम पाउडर का डालें। इसे गम अरेबिक भी कहते हैं। आप इसे गोंद के नाम से अच्छे से जानते होंगे। एकेशिया गम भी एक प्रीबायोटिक फाइबर है। इसमें वाटर सोल्यूबल डाइटरी फाइबर्स हैं जिनसे हमारा कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहता है। ये फास्टिंग ब्लड शुगर लेवल कम कर टाइप टू डायबिटीज़ से बचाते हैं। In short, acacia gum powder in smoothies का न्यूट्रिशनल प्रोफाइल बढ़ाता है और साथ ही हमारे गट, वेट और हार्ट के लिए अच्छा है। इसका टेस्ट न्यूट्रल है और smoothies को क्रीमी रखता है। Smoothies ज़्यादातर कुछ टाइम के बाद सेपरेट या स्प्लिट होने लगती हैं और ये इससे भी बचाता है। नेक्स्ट एक प्रोबायोटिक सप्लीमेंट स्मूदी में डालें। जो मैं यूज़ कर रही हूँ इसमें प्रो और प्रीबायोटिक दोनों हैं। कैप्सूल बीच से खोलें और पाउडर डाल लें। इससे स्मूदी का न्यूट्रिशन और बढ़ेगा और साथ ही हमारी बॉडी को daily recommended dosage of pro and prebiotics भी मिल जाएगा। ये चार इंग्रेडिएंट्स हमारी दोनों smoothies के बेस हैं। अब अपनी पहली स्मूदी बनाते हैं जो कि है चिया स्ट्रॉबेरी प्रोबायोटिक स्मूदी। एक टेबलस्पून चिया सीड्स डालें। चिया सीड्स में काफ़ी फाइबर है विद प्रीबायोटिक इफेक्ट्स। इसमें सोल्यूबल फाइबर और म्यूसिलेज है जिससे बैड कोलेस्ट्रॉल लेवल्स और ब्लड शुगर स्पाइक्स कम होते हैं। नेक्स्ट आधा कप स्ट्रॉबेरीज डालें। मैं फ्रोज़न यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं और स्ट्रॉबेरीज के बदले कोई और बेरीज भी ले सकते हैं। एंड में आधा कप पानी डालें। अब अच्छे से ब्लेंड कर लें। ग्लास में शिफ्ट करें। कुछ पंपकिन सीड से गार्निश करें और हमारा चिया स्ट्रॉबेरी प्रोबायोटिक स्मूदी तैयार है। अब हमारी दूसरी स्मूदी बनाते हैं जो कि है मैंगो फ्लैक्स स्मूदी। दूसरी स्मूदी बनाने के लिए प्रोबायोटिक सप्लीमेंट्स तक का स्टेप रिपीट करें। फिर एक टीस्पून अलसी का पाउडर डालें। अलसी काफ़ी हेल्दी है और ये अच्छे सोर्स हैं प्रीबायोटिक्स के। इनके फाइबर से हेल्दी गट बैक्टीरियाज बढ़ते हैं और पेट ठीक रहता है। नेक्स्ट आधा कप आम के क्यूब्स डालें। आप चाहें तो आम के बदले पाइनएप्पल भी यूज़ कर सकते हैं। एंड में आधा कप पानी डालें। अब अच्छे से ब्लेंड कर लें।
ग्लास में शिफ्ट करें, ऊपर से थोड़ी अलसी डालें और हमारी flaxseed mango probiotic smoothie तैयार है। ये smoothies ऐसे दिखेंगी। टेक्सचर काफ़ी रिच और क्रीमी है और ये बिल्कुल स्प्लिट या सेपरेट नहीं होंगी पानी डालने के बावजूद। पता नहीं आपने नोटिस किया या नहीं, लेकिन इन smoothies में मैंने दूध नहीं यूज़ किया है। ये काफ़ी रिफ्रेशिंग, फिलिंग, न्यूट्रिशियस और शुगर फ्री है। काफ़ी हेल्दी breakfast ऑप्शन है, जल्दी और आसान है बनने में, साथ ही काफ़ी टेस्टी भी है। आपकी बॉडी दिन की शुरुआत में न्यूट्रिएंट्स काफ़ी अच्छे से एब्जॉर्ब भी कर लेगी। तो इन smoothies को ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें। और मैं जल्दी मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक याद रखें, एक प्रोबायोटिक पैक्ड स्मूदी आपके ओवरऑल हेल्थ का टिकट है और इससे फ़ायदा आपके स्किन, हार्ट और ब्रेन सबको मिलेगा। Bye bye.